आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस चैनल में। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा Bharti Bhawan class ten math solution जो बिहार बोर्ड का बुक है उसी का। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये बुक है, अगर आपके पास ऐसा बुक है तो उसी बुक का मैं आपको प्रश्नावली वन के tribhuj का प्रश्नावली वन के का पहले नंबर का सॉल्यूशन मैं कराकर इस चैनल पर अपलोड कर दिया हूँ। पहले नंबर का, दूसरे नंबर जैसे कि क्वेश्चन आप देख रहे हैं दूसरा नंबर है, ये तीसरा ये तीसरा नंबर है और ये चौथा नंबर है। तो इस तरह से मैं आपको चौथे चार क्वेश्चन का इसमें आपको सॉल्यूशन कराऊंगा। तो चलिए मैं आपको सॉल्यूशन कराऊंगा। उससे पहले रिक्वेस्ट है कि अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो आपको Bihar board Bharti Bhawan class ten math solution in Hindi by Raju Rajat Sitamarhi से हूं और आपको रेगुलर मैं आपको क्लास एट नाइन टेंथ की ऑल सब्जेक्ट की तैयारी कराऊंगा, वो भी फ्री में। तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। चलिए मैं आपको दूसरे नंबर क्वेश्चन का सॉल्यूशन कराता हूं। दूसरे नंबर क्वेश्चन का आता है कि त्रिभुज एबीसी में त्रिभुज एबीसी में एक्स और वाई क्रमशः ए बी और ए सी पर दो बिंदु हैं, देख रहे हैं, तथा एक्स वाई समांतर है बी सी और ए एक्स अनुपात ए एक्स अनुपात एक्स बी का जो अनुपात है वह दो अनुपात तीन है, तो ए वाई और वाई सी का अनुपात क्या होगा। ये क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन का आपको सॉल्यूशन करके इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा, तो वीडियो के साथ बने रहिए। चलिए मैं आपको बता दूं कि जो त्रिभुज एबीसी में कह रहा है कि एक्स और वाई क्रमशः त्रिभुज एबीसी में एक्स और वाई क्रमशः ए बी और ए सी पर दो बिंदु है। तो देखिए हम यहाँ पर त्रिभुज बना लिए, फिगर आपको नहीं दिया हुआ है, तो हम एबीसी एक त्रिभुज बना लिए और ए कह रहा है कि त्रिभुज एबीसी में एक्स और वाई क्रमशः ए बी और ए सी पर दो बिंदु है, तो ए बी और ए सी पर दो बिंदु है, तो यहाँ बीच में हो जाएगा, ठीक है, एक्स और वाई यहाँ पर बीच में मैं यहाँ पर किया हूँ, तथा एक्स वाई समांतर है बी सी, और इसमें आगे कंडीशन भी दे दिया कि एक्स वाई जो है वो बी सी के समांतर है, इसीलिए बी सी के जैसे जैसा एक्स वाई खिंचाएगा, ठीक है। और ए ए एक्स अनुपात एक्स बी का जो अनुपात है दो अनुपात तीन है। दो अनुपात तीन का मतलब हो गया यहाँ पर कि इसका मान यहाँ पर देख रहे हैं ए एक्स बटे एक्स बी, यानी इसका मान दो है और इसका मान तीन है, और इधर का मान तो ए वाई और वाई सी का अनुपात क्या होगा, मतलब इसका मान और इसका मान क्या होगा, ये क्वेश्चन दोनों का पूछ रहा है कि इसका अनुपात क्या होगा, ठीक है। जब समांतर होता है तो इसका कुछ रूल होता है, तो मैं आपको यहाँ पर रूल तो बताऊंगा ही, लेकिन मैं आपको यहाँ पर ले चलता हूँ और यहाँ से मैं इरेज करके मतलब यहाँ से मैं आपको सॉल्यूशन बताता हूँ। तो सबसे पहले ये सॉल्यूशन का पहला भाग है, यानी हल करके आपको लिखना पड़ेगा कि ए एक्स बटे एक्स बी, आप कैपिटल या स्मॉल दोनों में से कोई भी लिख सकते हैं, ए एक्स बटे एक्स बी बराबर हो जाएगा ए वाई बटे वाई सी। क्यों? क्योंकि यहाँ पर एक्स वाई समांतर है बी सी का और इसके बीच में है, तो ए एक्स बटे एक्स बी बराबर हो जाएगा ए वाई बटे वाई सी। ये आपको त्रिभुज का थ्योरम में होता है ना, तो थ्योरम में ही बता दिया गया था, ठीक है, ये थ्योरम के अनुसार से है। अब देखिए ए एक्स बटे एक्स बी की जगह हमारा जो मान होगा वो यहाँ पर हम यहाँ से हटाते हैं और आपको बताते हैं। देखिए इसीलिए ए एक्स अनुपात एक्स बी बराबर कितना हो जाएगा, दो अनुपात तीन। ये तो क्वेश्चन में ही दिया हुआ था तो हम यहाँ पर लिख दिए हैं। अब जो क्वेश्चन कर रहा है कि ए वाई और वाई सी का अनुपात क्या होगा, तो देखिए ए वाई और वाई सी का अनुपात क्या होगा, तो देखिए ए, इसीलिए ए वाई अनुपात वाई सी बराबर कितना हो जाएगा, दो अनुपात तीन। क्यों, जब देखिए कि ए एक्स बटे एक्स बी का मान हमारा दो अनुपात तीन है और ए तो ए एक्स बटे एक्स बी बराबर भी है तो ए वाई बटे ए वाई सी ना, जब दोनों का मान, जब दोनों एक दूसरे के बराबर है तो दोनों का मान भी तो एक दूसरे के बराबर होगा ना। जैसे अगर आप जान लीजिए कि कोई आदमी है जिसकी शादी हो रही है अपने ही जात में, तो उसमें तो और भी शादियां हो सकती है ना, उसका बेटा भी वही जात निकलेगा। तो उसी तरह से जब ए एक्स बटे एक्स बी का मान जो है दो अनुपात तीन है, यानी दो बटा तीन है, और ए एक्स बटे x B already A Y बटे वाई सी के बराबर है, तो ए एक्स बटे एक्स बी का जितना मान होगा उतना ही मान ए वाई बटे वाई सी का भी होगा। इसीलिए ए वाई ए वाई अनुपात वाई सी यानी ए वाई बटे वाई सी का अनुपात जो मान होगा वो दो अनुपात तीन होगा। यही दूसरे नंबर क्वेश्चन का आंसर है। तो वीडियो पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। चलिए हम इसी का तीसरा नंबर क्वेश्चन भी देख लेते हैं। तीसरा नंबर क्वेश्चन यहाँ पर है। तीसरा नंबर क्वेश्चन कहता है कि बगल की आकृति में ए डी बराबर टू सेंटीमीटर, डी बी बराबर तीन सेंटीमीटर, ए ई बराबर पाँच सेंटीमीटर एवं डी ई अनुपात है, सॉरी डी ई समांतर है बी सी का, तो इसी की माप बताएं। देखिए यहाँ पर तीसरा नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि बगल की आकृति में ए डी का मान जो है दो सेंटीमीटर है। ए डी देख ले यहाँ पर है ना, ये ये तो हम आपको यहाँ पर लिख देते हैं, ये ए डी का मान दो सेंटीमीटर है और डी बी का मान तीन सेंटीमीटर है, ए ई का मान पाँच सेंटीमीटर है और डी ई जो है वह समांतर है बी सी का, तो इसी की माप ज्ञात करना, मतलब इसका हमको मान ज्ञात करना है। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, आपको नहीं समझ में आया तो वीडियो के साथ बने रहिए। चलिए मैं यहाँ से मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले क्या करना है, हल करके लिखना है। क्या लिखना है कि ए डी बटे डी बी यानी ए डी बटे डी बी बराबर ए ई बटे ई सी। क्लियर हो गया। अब जो मैं ई सी का मान है, हम इसके इसके जगह मान नहीं है तो आप एक्स रख कर भी मान निकाल सकते हो। बहुत ईजी क्वेश्चन है, आपको बस बनाना है और इतना आसान क्वेश्चन आपको कहीं नहीं मिलेगा। मतलब लगभग इतना आसान तरीके से आपको बनाया हुआ क्वेश्चन शायद ही कहीं पर मिलेगा और इतना फुल एच डी में। अगर आप चाहते हैं कि और भी इस तरह की वीडियो मैं अपलोड करूँ तो आप प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो देखिए अब यहाँ पर हमको क्या करना है, देखिए ए डी बटे डी बी यानी ए डी का मान हमारा दो है और डी बी के डी बी का मान तीन है, तो दो बटे तीन। ए ई का मान पाँच है तो यहाँ पर हम ए ई की जगह पाँच रख दिए, इसी की जगह हमारा कुछ भी मान नहीं तो इसी की जगह हम इसी रख दिए, या करके फिर हम अगला लाइन में यहाँ पर हम चलते हैं। अब क्या करेंगे, तिरछा तिरछी गुना करेंगे। तिरछा तिरछी गुना का मतलब क्या हो गया कि दो को हम इसी से गुना करेंगे और पाँच को तीन से गुना करेंगे, ठीक है। तो चलिए हम यहाँ पर कर लिया, अब इसको हम यहाँ से करते हैं। तो पाँच को तीन से गुना और दो को इसी से गुना किया, पाँच को तीन से गुना किया। अब क्या करेंगे, इसी जो है यहाँ पर गुना में है, इसी का मान ही ज्ञात करना है। तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, इसी बराबर पाँच गुने तीन, ये गुना का चिन्ह है, यहाँ पर जो देख रहे हैं ना ये ये गुना का चिन्ह है, पाँच गुने तीन आई बट्टे में दो हो जाएगा। क्यों, क्योंकि गुना वाला जो मान रहता है वो भागा में चल जाता है। अभी हो जाएगा पाँच गुने तीन बटे में दो, यानी कि हो गया पंद्रह बटे दो, पंद्रह बटे दो को अगर आप भाग कीजिएगा तो दो सत्ते चौदह, अगर भाग करना नहीं आता तो, तो बहुत प्रॉब्लम हो जाएगा भाई साहब, दशमलव वाला भाग है। दो सत्ते चौदह दशमलव एक बचेगा, जीरो देंगे तो दो पंचे दस यानी सात दशमलव पाँच सेंटीमीटर। तो इसका आंसर कितना हो जाएगा, सात दशमलव पाँच सेंटीमीटर। ये जो था आपका तीसरा क्वेश्चन का आंसर था। तो आशा करता हूँ कि ये वीडियो भी आपको, मतलब ये क्वेश्चन भी इस वीडियो में आपको अच्छा लगा होगा और समझ में आ गया होगा। अगर नहीं समझ में आया तो अपना व्हाट्सअप नंबर जरूर कमेंट कीजिएगा और क्या प्रॉब्लम हुआ वो भी कमेंट कीजिएगा, मैं आपसे कांटेक्ट करूंगा। चलिए अब चौथा नंबर क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। चौथा नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि बगल, यहाँ पर जो आप देख रहे हैं कि बगल के इसी चित्र में यदि AD बराबर तीन दशमलव नौ सेंटीमीटर है और DB बराबर पाँच सेंटीमीटर है, AE बराबर तीन दशमलव छः सेंटीमीटर है, EC बराबर दो दशमलव चार सेंटीमीटर है, तो क्या DE समांतर है BC? तो क्या DE जो है BC के समांतर होगा? देखिए क्वेश्चन में क्या करा है, AD बराबर तीन दशमलव नाइन, तो तीन दशमलव नाइन सेंटीमीटर यहाँ पर हम रख दिए। उसके बाद कह रहा है कि DB बराबर पाँच सेंटीमीटर, पाँच सेंटीमीटर यहाँ पर रख दिए। AE बराबर जो है तीन दशमलव छः सेंटीमीटर ये भी रख दिए। इसी बराबर कितना है, दो दशमलव चार सेंटीमीटर है। तो क्या DE जो है BC के समांतर है? ये क्वेश्चन इसमें पूछ रहा है। तो क्वेश्चन पूछ रहा है तो हम आपको जवाब देंगे, वीडियो के साथ बने रहिए। और वीडियो पसंद आ रहा है, मतलब वीडियो में जो क्वेश्चन बताया जा रहा है वो आपको बहुत अच्छा लग रहा है, तो आपसे हम कुछ नहीं मांग रहे, आपसे एक भी रुपया नहीं मांग रहे, बस आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, नीचे कमेंट कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। बस इतना ही काम आपको करना है। आपको रेगुलर फ्री में मैं आपको पढ़ाऊंगा ज़िंदगी भर। चलिए मैं आपको यहाँ पर जो है इसका हम सोल्यूशन कर लेते हैं। सोल्यूशन में देख लेते हैं कि यहाँ पर जो हमारा हल करके पहला पार्ट इसका क्या होगा, ठीक है। तो पहला पार्ट क्या होगा हम यहाँ पर आपको दिखाते हैं, लेकिन देखिए पहला पार्ट में, ठीक है, यहाँ से पहला पार्ट आ रहा है और देख लेते हैं, यहाँ से थोड़ा माउस का प्रॉब्लम है, देख लेते हैं, चलो माउस, हाँ ठीक है। तो यहाँ से हम इसे हटाते हैं, ठीक है। अब देखिए क्या कह रहा है कि हमको जो है समांतर जब भी कहता है तो tribhuj का जो थ्योरम है वो थ्योरम कहता है कि जब भी समांतर हो तो वो ए डी बटा डी बी और ए ई बटा ई सी हो जाएगा। मतलब इस, अगर इस केस में समांतर है तो इतना बटा इतना बराबर इतना बटा इतना हो जाएगा। अब मान क्या करेंगे, बराबर इसका, इसका बटा इतना, इतना बटा इतना रखेंगे। दोनों का मान अगर बराबर है तो समांतर होगा, नहीं बराबर है तो नहीं समांतर होगा। तो चलिए अब हम इसको हटाते हैं, ठीक है, यहाँ से।
ठीक है, यहाँ देखिए एडी का मान कितना था तीन दशमलव नौ, तीन दशमलव नौ, डीबी का मान पाँच पाँच, एई का मान तीन दशमलव छः, तीन दशमलव छः रख दिए, ठीक है, और ईसी का मान इसमें दो दशमलव चार है। तो हम क्या करेंगे दो दशमलव चार मतलब यहाँ पर हम निकालेंगे इसी का मान। अगर इसी का मान हमारा दो दशमलव चार आ जाता है तो हो जाएगा। तो चलिए हम यहाँ से देख लेते हैं, इसी की जगह हम कुछ भी मान नहीं रखें, ठीक है। अगर आप चाहे तो इसमें से कोई भी एक मान को हटा कर भी कर सकते हैं या फिर दोनों बटा में भी कर सकते हैं, वो भी हो जाएगा, ठीक है। तो हम यहाँ पर इसी की जगह दो दशमलव चार है जो क्वेश्चन में दिया हुआ है, अगर हम इसी की जगह मान को हटा देते हैं कि यहाँ पर हम इसी की जगह हम दो दशमलव चार न रख करके यहाँ पर हम वाट कर दें, ठीक है, मतलब अपने मन से, तो आपको ये समान मतलब तो क्या डी समांतर बी सी ये प्रूव करना है। तो अगर हमारा इसी का मान दो दशमलव चार आता है तो ये समांतर है, नहीं आता तो नहीं है। तो देख लेते हैं, गुना कीजिए तीन दशमलव नौ गुने तीन दशमलव नौ गुने ई सी और तीन दशमलव छः गुने पाँच, तो इसी गुने तीन दशमलव नौ और पाँच गुने तीन दशमलव छः, ठीक है। अब क्या करना है, अब हम इस लाइन को हटाते हैं, ठीक है, चलिए पूरा को हटा देते हैं। अब क्या करना है, यहाँ पर देख लीजिए गुना कर लिए तो इसी गुने तीन दशमलव नौ और पाँच गुने तीन दशमलव छः, इसी बराबर क्या हो जाएगा पाँच गुने, ये गुना का चिन्ह है, पाँच गुने तीन दशमलव छः और बट्टे में तीन दशमलव नौ, गुना करेंगे तो क्या हो जाएगा, यहाँ पर देखिए, यहाँ पर जो आपको गुना करना है ये जो हो जाएगा ये आपको गुना करने पर हो रहा है, ठीक है। तो ये देखिए तीन दशमलव छः है, मतलब दशमलव एक दशमलव ऊपर भी है, एक दशमलव नीचा भी है, दशमलव से दशमलव कट जाएगा। ऊपर में क्या है छत्तीस है, तो बारह यहाँ देखिए तीन से कटेगा तो बारह मरतबे में, ठीक है, तीन से ये भी कटेगा तेरह मरतबे में, ठीक है। तो ऊपर कितना हो गया बारह गुने पाँच, तो यहाँ पर हो गया पाँच गुने बारह बटे तेरह, अब पाँच गुने बारह बटे तेरह कितना हो गया साठ, कितना हो गया साठ, साठ बटे तेरह, साठ बटे तेरह से कीजिए तो दो दशमलव चार आ रहा है, तो तेरह, तेरह चौका बावन हो जाता है, तेरह चौका डायरेक्ट बावन हो जाता है और दशमलव में आएगा, यानी चार दशमलव कुछ कुछ आ रहा है। और इसी का मान कितना आना चाहिए दो दशमलव चार आना चाहिए, दो दशमलव चार। अगर दो दशमलव चार आ जाता तो हाँ समांतर होता, लेकिन नहीं आया तो नहीं हुआ। और मान लीजिए कि आप कह रहे हैं कि नहीं सर हम इसी का मान ही ऐसा क्यों करें, तो आप चाहे तो इसी की जगह ही ऐसा कुछ क-, मतलब ना करके आप ए का मान भी इसमें निकाल कर इतना देखिएगा कि तीन दशमलव छः आया है कि नहीं आया हम, या फिर आप ए डी का मान इसमें से हटाकर ए डी का मान निकाल कर देखिएगा कि ए डी का मान इतना आ रहा है कि नहीं आ रहा है। मतलब कोई भी इसमें से चारों में से कोई एक मान हटा करके उतना निकालने के बाद अगर वो आ जाता है तो ये इस समांतर है, नहीं आता तो समांतर नहीं है। तो चलिए आज की इस वीडियो में आप प्रश्नावली वन के Bharti Bhawan class ten math solution का क्वेश्चन नंबर दूसरा, क्वेश्चन नंबर तीसरा और क्वेश्चन नंबर चौथा का आज की इस वीडियो में आप सॉल्यूशन जाने हैं। अगला वीडियो में प्रश्नावली वन के tribhuj का दूसरा, तीसरा और भी आगे के जो क्वेश्चन है उसका सॉल्यूशन लेकर आऊँगा। आप चाहते हैं कि वीडियो मिले तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और बेल नोटिफिकेशन में ऑल बेल नोटिफिकेशन जरूर कीजिएगा।